ਅ, ਪਹਿਲਾਂ ਲੋਕ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਕਰਵਾਉਣ ਤੋਂ ਕਾਫੀ ਹੀ ਡਰਦੇ ਪਏ ਸੀ, ਮਗਰ ਹੁਣ Robotic Surgery ਦੇ ਕਾਰਨ ਜਿਹੜੇ ਆ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਬੜੇ ਸਕਸੈਸਫੁਲ ਕੀਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਔਰ ਘੱਟ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਇਸੀ ਉੱਤੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਲਈ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਹੈ Dr. Swapna Mishra। Sapna madam, surgery ਕੀ ਹੈ?
Robotic Surgery एक टेक्निक है जिसमें आप चार छेदों के थ्रू, जैसे आठ मिलीमीटर की चार छेदों के थ्रू आप बड़े के बड़े ऑपरेशन कर सकते हो। कोई भी ऑपरेशन हो जो जिसमें बच्चेदानी में रसौली हो या बच्चेदानी में कैंसर हो या अंडेदानी में कोई सिस्ट हो या अंडेदानी में कोई ब्लड फिल्ड सिस्ट बने हुए हो या वहाँ पर डर्मोइड हो, ऐसी सारी की सारी सर्जरी इस टेक्निक के थ्रू आप आराम से कर सकते हो बिना किसी पेशेंट को चीरा दिए हुए, बड़ा कट दिए हुए।
ਅ, ਸਰਜਰੀ की बात करें, कितनी सर्जरी कर चुके हैं?
Robotic Surgery मेरा खुद का दो सौ बीस से ज़्यादा मैं सर्जरीज कर चुकी हूँ और फोर्टिस हॉस्पिटल मोहाली में ऑलमोस्ट पाँच सौ से ऊपर सर्जरीज हो चुकी हैं।
ਅ, ਸਰਜਰੀ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਾਫੀ ਲੰਬਾ ਸਮਾਂ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਨੂੰ ਹਸਪੀਟਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣਾ ਪੈਂਦਾ ਸੀ, ਇਹ ਸਰਜਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਰਿਹਾ ਪਿਆ?
इस सर्जरी का यही एडवांटेज है कि सर्जरी के चौबीस घंटे के बाद पेशेंट घर जा सकता है, वो भी चल के जाता है। ना पेशेंट का कोई पेशाब के रास्ते में पाइप होती है, ना हाथ में कोई कैनुला होता है, ना पेशेंट को कोई एंटीबायोटिक दिया जाता है, ना ही पेशेंट को कोई स्ट्रॉन्ग पेन किलर दिया जाता है। ऑपरेशन के चौबीस घंटे के बाद पेशेंट चल के घर जाता है। ऑपरेशन के अगले दिन ही पेशेंट अपने काम खुद कर सकता है और ऑपरेशन के हफ्ते बाद वो घर के काम या अगर वो नौकरी करता है तो नौकरी कर सकता है।
ਅ, ਸਰਜਰੀ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਬੜੇ ਬੜੇ ਕੱਟ ਲਗਾਏ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਇਸ ਸਰਜਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਹੈ?
इस सर्जरी में कोई कट नहीं, जैसे मैंने आपको पहले बताया, सिर्फ आठ मिलीमीटर के चार छेदों के थ्रू पूरी की पूरी सर्जरी होती है, कोई कट की ज़रूरत नहीं होती है।
ਅ, ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਕਰਨ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਕੋਈ ਵੀ ਸਰੀਰ ਦੇ ਅੰਦਰੋਂ ਕੋਈ ਹਿੱਸੇ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇੱਦਾਂ?
इसके थ्रू भी आप उन चार छेदों के थ्रू ही आप अगर कोई ऑर्गन निकालना है या रसौली निकालनी है आप उनको निकाल सकते हो। आपको इसके थ्रू भी कोई कट देने की ज़रूरत नहीं होती है।
अ, ये सर्जरी कब नहीं करवा सकते?
एक ही कंडीशन में सर्जरी नहीं करा सकते जिसने बेबी पैदा करना हो, क्योंकि बच्चे को आप छेदों के थ्रू नहीं निकाल सकते।
अगर कैंसर की बात करें, कैंसर का जब लोग अपने पेशेंट का इलाज करवाते हैं, काफ़ी लंबा ਸਮਾਂ उनको हॉस्पिटल में रखना पड़ता है, उसके बाद घर भेज देते हैं, काफ़ी लंबा ਸਮਾਂ बेड रेस्ट बोली जाती है, इसमें भी ऐसा है?
इसी का ये एडवांटेज है कि कैंसर सर्जरी आप ओपन से बेटर सर्जरी करते हो, आपका कंप्लीट कैंसर क्लियरेंस ऑलमोस्ट पचानवे परसेंट होता है, जबकि ओपन सर्जरी में सेवेंटी परसेंट के आसपास होता है। और ऑपरेशन के चौबीस घंटे बाद भी कैंसर पेशेंट चल के घर जा सकता है और वही एक किसी भी सर्जरी में कि हफ्ते बाद पेशेंट अपने काम कर सकता है। कोई बेड रेस्ट, कोई हॉस्पिटलाइजेशन, कोई लॉन्ग स्टे, कोई आईसीयू स्टे की ज़रूरत नहीं होती है।
अगर बच्चेदानी की बात करें, उसके बारे में इसकी सर्जरी में क्या हिस्सा है?
बच्चेदानी में अगर कोई रसौली है, बच्चेदानी में कोई गांठ है, बच्चेदानी में कोई कैंसर है, सारी की सारी सर्जरी रोबोट के थ्रू हो सकती है। आप बच्चेदानी बचा सकते हो, यंग गर्ल्स स्पेशली जिनमें रसौली है और बच्चेदानी बचानी है, ये टेक्निक वहाँ पर सबसे ज़्यादा काम में आती है जब आप रसौली निकाल सकते हो बिना बच्चेदानी निकाले हुए।
मैडम, अगर रोग की बात करें, कई औरतों को कई रोग होते हैं मगर वो अपने डॉक्टर के पास जाती हैं, छुपा लेती हैं, इसके बारे में आपका क्या कहना है?
देखो, हमारी ये टाइम आ गया है कि हम अवेयरनेस के बारे में बात करें, क्योंकि जितना एक घर को चलाने में एक आदमी का रोल है उतना ही रोल, उससे ज़्यादा रोल एक औरत का है। सो हर औरत को अगर उसको कोई प्रॉब्लम, अगर उसने अपने घर को चलाना है, उसको कोई प्रॉब्लम है तो उसने सामने आके बात तो करनी होगी। एक बार वो बाहर आए तो हम तो वहाँ हैं उनको हेल्प करने के लिए।
अगर सर्जरी की बात करें, काफ़ी खर्चा आ जाता है, कई लोग ऐसे होते हैं जिनके पास पैसे नहीं होते, उसके बारे में आपका क्या कहना है?
चलो, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक चीज़ अच्छा कर रखा है कि रोबोटिक टेक्निक गवर्नमेंट सेक्टर्स में भी अवेलेबल है। अगर हम पीजीआई चंडीगढ़ की बात करें या एम्स दिल्ली की बात करें, उनके पास भी रोबोटिक टेक्निक है। तो बहुत पुअर पेशेंट है पर ये टेक्निक का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो डेफिनेटली हमारे पास वो स्कीम्स भी हैं जिनके थ्रू ये पेशेंट कर, अपना सर्जरी करा सकते हैं। और आज के दिन बहुत सारे पेशेंट्स के पास इंश्योरेंस होती है, बहुत सारी कंपनीज उनको कवर करती है, तो ये टेक्निक बहुत सारी इंश्योरेंस कंपनी पेशेंट के लिए कैशलेस करती है, उनको इसके लिए पे नहीं करना पड़ता।
अ, अगर बात करें, लोग काफ़ी डरते हैं अ, जब हम ऑपरेट करते हैं और हॉस्पिटल का सारा स्टाफ ऑपरेशन थिएटर में होता है, इसमें भी ऐसा है?
हाँ जी, इसमें भी हॉस्पिटल का सारा स्टाफ, मतलब एक दो डॉक्टर्स होते हैं, दो स्टाफ नर्स होते हैं, फ्लोर की नर्स होती है, दो एनेस्थेटिस्ट होते हैं। ये ऑपरेशन उतना ही सेफ़ है जितना आप एक किसी एक ओपन कट वाली सर्जरी करते हो।
अ, कितनी देर में और सर्जरी कराने के बाद पेशेंट हॉस्पिटल से घर जा सकता है, घर जाने के बाद अपने काम पे जा सकता है?
ऑपरेशन के 24 घंटे के बाद पेशेंट अपने घर चल के जा सकता है और ऑपरेशन के हफ्ते बाद पेशेंट अपना काम पे वापस जा सकता है।
ਇਹ ਸੀ Dr. Swapna Mishra ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਇਹ ਸਰਜਰੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ ਆਸਾਨ ਹੈ ਔਰ ਅ, ਸਰਜਰੀ ਕਰਾਉਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਜਲਦ ਘਰ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਘਰ ਜਾਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਲਦ ਹੀ ਕੰਮ ਤੇ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਕੈਮਰਾਮੈਨ ਜਤਿੰਦਰ ਰਾਮ, ਵਿਨੈ ਸ਼ਰਮਾ, Dainik Savera TV, ਜਲੰਧਰ।